Friends, welcome to my channel. मैं हूं शालिनी। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं ऐसे five DIY face sheet mask. जी हाँ, जो काफ़ी इफ़ेक्टिव है और काफ़ी अफोर्डेबल है। मीन्स कि एक तरीके से फ्री जैसा ही है, क्योंकि ये सारी चीज़ें ना हमारे घर में अवेलेबल रहती हैं। और देखिए क्या होता है ना, जो बाहर के शीट मास्क हैं वो बहुत अच्छे बेनिफिशियल रहते हैं, नो डाउट वो बहुत अच्छे रहे हैं मेरी स्किन पर। बट कई बार क्या होता है ना, वो अफोर्डेबल नहीं पड़ते हैं। मीन्स कि आप एक बार अगर सौ का भी यूज़ करते हैं तो उसको बार-बार या हर दिन यूज़ नहीं कर सकते हो। लेकिन जो घर के DIY वाले हैं ना, उनको आप डेली यूज़ कर सकते हो, उसके कोई नुकसान नहीं होने वाले हैं। और पांच बता रही हूँ, पांचों यूज़ कर सकते हो, डेली चेंज करके यूज़ कर सकते हो, या फिर उनमें से जो भी आपकी स्किन को अच्छे से सूट आता है या जो आपकी स्किन को रिक्वायरमेंट है, मीन्स कि आप वो उस तरीके से भी उसका यूज़ कर सकते हो। बहुत अच्छे रहे हैं, मैं इसको कंटिन्यूसली यूज़ कर रही हूँ क्योंकि है ना, मुझे शीट मास्क बहुत अच्छे लगते हैं। और वो क्यों अच्छे लगते हैं तो चलिए, पहला जो शीट मास्क है वो है मेरा कुकुम्बर का, ठीक है ना। अभी ये जितने भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ना, वो सारी चीज़ें क्या होती हैं, हम काफ़ी टाइम ऐसे यूज़ करते हैं, टोनर की तरह यूज़ करते हैं, या फिर हम डायरेक्ट अपने फेस पर लगा लेते हैं और वो कम्प्लीटली ड्राई हो जाता है कुछ ही सेकंड्स में, तो उसका उतना अच्छे से ना बेनिफिट नहीं मिल पाता है। तो मैं क्या करती हूँ कि उसका बहुत अच्छे से मुझे बेनिफिट मिल पाए तो मैं शीट मास्क की तरह यूज़ करती हूँ। देखिए, मैं रखती हूँ अपने जो शीट मास्क मैं यूज़ करती थी ना, उसके इस तरीके से जो शीट मास्क है उनको वॉश करके रख लेती हूँ, तो उनका यूज़ ना मैं कुछ इस तरीके से करती हूँ। ये देखिए, ऐसे है ना, मैंने संभाल के रखे होते हैं कि बाई चांस मैं जैसे मेरे वो शीट मास्क ख़त्म हो गए हैं या घर के कोई चीज़ अगर मुझे यूज़ करना है तो मैं इस तरीके से इससे यूज़ कर सकती हूँ। हालांकि आपको मार्केट में ऑनलाइन कुछ है ना टैबलेट्स जैसे मिलते हैं ऐसे शीट मास्क, वो भी आप परचेज़ कर सकते हैं। और अगर वो भी नहीं कर सकते हैं तो जो वेट टिश्यू पेपर रहते हैं ना, वो कई बारी ड्राई हो जाते हैं, तो मैं उसका भी वैसे यूज़ कर लेती हूँ, उसको अपने फेस के शेप में कट करके। बट इनकेस आपके पास अगर वेट टिश्यू पेपर नहीं है जो आप नहीं यूज़ करते हैं या ऐसा कुछ है, तो कॉटन्स घर में रहती हैं, कॉटन को आप यूज़ कर सकते हैं। उसको है ना कुछ पीस कट करके, जैसे यहाँ के लिए, चिक के लिए, नोज़ के लिए, उसका भी ऐसे यूज़ कर सकते हैं। शीट मास्क उतने अच्छे बेनिफिशियल क्यों हैं? देखिए, एक तो उसे है ना फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स अपने फेस पे लगा के रखना पड़ता है, तो उसके है ना ज़्यादा अच्छे से बेनिफिशियल हमें मिल पाते हैं।
और नॉर्मली आप सिर्फ कॉटन से अपनी स्किन पे लगाते हैं ना तो कुछ ही सेकंड में वो ड्राई हो जाता है और है ना फिर उसके उतने अच्छे फ़ायदे हमारी स्किन को नहीं मिल पाते हैं। तो मैंने यही तरीका लिया कि है ना उसको मैं थोड़े टाइम लगा के रखूँ और ये सारी चीज़ें मैं करती हूँ नाइट में, जिससे कि मेरी स्किन के ऊपर है ना वो अच्छे से वर्क करे, बहुत ज़्यादा हम लोग हीट में ना जाएं, पॉल्यूशन में ना जाएं और बार-बार हमारी स्किन पे हमारा खुद का हाथ ना लगे। तो बेटर है कि उसे रात में यूज़ किया जाए और जिससे उसके है ना फ़ायदे मिल पाए। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कि कौन-कौन से ऐसे शीट मास्क है जो आप घर में बना सकते हैं, घर की ही कुछ। पहला है कुकुम्बर। कुकुम्बर आप उसको अच्छे से छील लीजिए और किसी बर्तन में है ना उसको अच्छे से कद्दूकस कर लीजिए, ग्रेट कर लीजिए और उसका है ना जूस निकाल लेना है। अगर जैसे जब जूस निकल जाए ना तो उसका जो पल्प है उसको फेंकना नहीं है, उसको बचा के रखिए। आप उसको अपने आइज़ पर भी लगा सकते हैं और जूस काफ़ी अच्छा खासा निकल आएगा। इतना निकालिए कि आपका जो शीट मास्क है वो उसमें डिप हो जाए आराम से। उसके बाद जो शीट मास्क है उसको यूज़ करना है। पहले मैं उसका यूज़ करती हूँ, पहले पानी में उसको अच्छे से डिप कर लेती हूँ, उसको अच्छे से निचोड़ के उसका पानी निकाल के देन उसको अपने कुकुम्बर के जो रस है उसमें डिप करती हूँ और फ्रीज में स्टोर करती हूँ थोड़ी देर के लिए, मीन्स कि उसको ठंडा करने के लिए। और जब वो वहाँ ठंडा हो जाता है तो मैं अपनी स्किन पर उसे अप्लाई करती हूँ। और उसको अप्लाई जब करती हूँ, जब वो थोड़ा सा ड्राई होने लगता है तो थोड़ी-थोड़ी देर बाद उसको अपने जो बचा हुआ है रस उसको अपने है ना फेस पे लगाती रहती हूँ। कॉटन से लगा सकते हैं, ब्रश से लगा सकते हैं या हाथ से आप लगा लीजिए, जैसे कंफर्टेबल रहे वैसे कर सकते हैं। तो पहला तो यही हो गया। और कुकुम्बर आपकी स्किन के ऊपर ना बहुत अच्छा बेनिफिशियल है, आपके जो स्किन पे एक तो कूलिंग इफेक्ट देता है, साथ के साथ कुकुम्बर का रस हमारे कॉम्प्लेक्शन को निखारता है और जो भी आपकी स्किन पे पिगमेंटेशन है या डिसकलरेशन है उसको भी ठीक करता है अगर आप उसको कंटिन्यू रखते हैं और उसको है ना अच्छे से यूज़ करते रहिए। एक या दो दिन बाद छोड़ के आप इन शीट मास्क को यूज़ कर है। दूसरा शीट मास्क वो है ग्रीन टी। ये बहुत इजी है, अगर आप ग्रीन टी पीते हैं या आपके पास ऐसा पैक है या खुला वाला भी है तो उस तरीके से आप उसे बना सकते हैं। मेरे पास ये डिप वाला है और मैं करती हूँ इसको थोड़ा सा पानी है ना लेती हूँ, उसको अच्छे से उबाल लेती हूँ, अच्छा खासा गर्म पानी, और उसको कप के अंदर डिप कर देती हूँ अच्छी तरीके से पानी में। और जब तक वो ठंडा नहीं हो जाता तब तक उसे है ना उसी में रखती हूँ और उसका जो ग्रीन टी बन के आती है उसको एक बर्तन में निकाल लेना है और उसमें अगर आपको जैसे एक्ने का प्रॉब्लम है तो उसमें टीट्री एसेंशियल ऑयल की एक ड्रॉप डालनी है, एक से ज़्यादा ड्रॉप नहीं डालनी है। अगर नहीं है आपके पास तो कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट उसका ऐसे ही यूज़ कर लीजिए। उसमें सेम वैसे ही अपने कॉटन को या शीट मास्क को डिप कीजिए और फ्रीज में रख के ठंडा कर लीजिए और देन उसके बाद अपनी स्किन पर लगाइए। और फिर उसके बाद 15 मिनट 20 मिनट्स अपनी स्किन पर लगाए रखिए, उसको निकालिए और सो जाइए। वॉश करने की ज़रूरत इन दोनों को नहीं है, ना ही कुकुम्बर वाले को और ना ही ग्रीन टी वाले को। इनको वॉश मत कीजिए, आप डायरेक्ट ऐसे ही सो सकते हैं लगाकर। शीट मास्क हटा दीजिए, देन उसके बाद फिर सो जाइए। थर्ड है राइस फेस शीट मास्क, जो आप डेली यूज़ कर सकते हो, उसका जवाब ही नहीं है, इतना अच्छा बेनिफिट मिलता है उसका। राइस को आपको केवल वॉश करना है, अच्छे तरीके से वॉश करना है और ओवरनाइट उसको सोक करके रख सकते हो तो वो कीजिए, नहीं तो 2-3 घंटे तो उसे सोक करना ही है, मीन्स कि भिगो के रखना है। और उसको है ना जब यूज़ करोगे तो उसको अच्छे से है ना और आ, उस मीन्स कि मसल लेना है, जो उसका अरक रहेगा ना, जो उसका पानी रहेगा राइस का, वो अच्छे से बना लेना है उसमें। और किसी गर्म पानी में नहीं, नॉर्मल फ़िल्टर का पानी हो, साफ़ पानी हो तो उसका यूज़ करना है। और उसको फिर अच्छे से छान लो, 3 घंटे बाद या ओवरनाइट रखने के बाद उसे छान लो और एक बर्तन में निकालो। सेम जैसे हम और शीट मास्क यूज़ कर रहे थे बिल्कुल वैसे ही लगाना है। इसको भी लगाने के बाद आपको फेस वॉश नहीं करना है, सीधे सो जाना है अपना शीट मास्क हटा के। और इससे आपकी स्किन ना टाइट हो जाएगी, स्किन पे ना Tightening लगता है स्किन, और जैसे कई बारी फाइन लाइंस आ जाती हैं वो भी ख़त्म होती हैं। मुझे ये बहुत अच्छा लगा है, इससे स्किन थोड़ी सी ना ब्राइट भी लगती है। धीरे धीरे इसका असर स्किन पे नज़र आने लगेगा। एक बार इसे तो डेफिनेटली ट्राई करके ज़रूर। फोर्थ शीट मास्क है मेरा एलोवेरा जेल का। आप पत्ते का ले सकते हैं या फिर आपके पास मार्केट बेस कोई है जेल तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। उसमें केवल गुलाब जल को मिक्स करना है और सेम उसी तरीके से यूज़ करना है। आप चाहो तो विटामिन ई का कैप्सूल डाल सकते हो, सर्दियों में डालो, गर्मियों में नुकसान कर सकता है। और उसके बाद उसको सेम वैसे ही यूज़ करना है। स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करता है। एलोवेरा जेल वाला शीट मास्क आप यूज़ कर सकते हैं।
बेस्ट रहे। फिफ्थ शीट मास्क है मेरा टोमेटो का और कॉफ़ी का। ये स्किन से डार्क स्पॉट्स को कम करेगा और स्किन को अच्छा खासा ब्राइट कर देता है। इसके लिए थोड़ा सा जूस लेना है और कॉफ़ी लेनी है। टोमेटो का जूस अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो बहुत कम लेना है और कॉफ़ी लेनी है बहुत दो तीन चुटकी जैसे, और इसमें मिला लेना है रोज़ वाटर और अच्छे से मिक्स कर लेना है और अच्छा खासा रोज़ वाटर मिलाना है। अगर टोमेटो जूस बहुत कम है तो सेम उसी तरीके से शीट मास्क को या कॉटन को डिप करना है और अपनी स्किन पे लगा लेना है। 15-20 मिनट लगा के रखना है। देन उसके बाद आपको ये शीट मास्क वॉश करना पड़ेगा। इसको ओवरनाइट लगा के सोना नहीं है, इससे आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी और डार्क स्पॉट्स चले जाएंगे। टोमेटो हमारी स्किन के लिए काफ़ी अच्छा रहता है, काफ़ी अच्छे बेनिफिट मिलते हैं। इन पांचों शीट मास्क को यूज़ करके ज़रूर देखना, बहुत अच्छा वर्क करते हैं। डेली आप एक यूज़ कर सकते हैं या इनमें से जो भी आपकी स्किन के लिए रिक्वायरमेंट है वो आप यूज़ कर लीजिए, बहुत अच्छे रहे। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए कुछ हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.